हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Stroke बीमारी का नाम सुनते ही मरीज की रूह कांप उठती है। यह एक ऐसी बीमारी है जिसके लक्षणों का अगर आपको पता नहीं है तो इसके बारे में आप नहीं जान पाएंगे और धीरे धीरे ये इतनी बढ़ जाएगी कि आपकी जान तक जा सकती है। हो सकता है आपको या आपके किसी नॉन को ये बीमारी हो और आपको अभी तक पता नहीं चला है। तो इसके लिए क्या करें? तो इसके लिए आपको stroke बीमारी के लक्षणों का पता होना चाहिए कि शुरुआत में क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं। तो उन्हीं को आज की इस वीडियो में जान लेते हैं कि stroke बीमारी के क्या-क्या लक्षण होते हैं। उससे पहले stroke बीमारी की थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको दे देता हूँ। Stroke एक प्रकार की बीमारी है जो हमारे मस्तिष्क में प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं पहुंचने के कारण होती है। इससे मस्तिष्क की सेल्स डेड होने लगती है और जब ये लंबे समय तक समस्या रहती है तो मस्तिष्क की पूरी सेल डैमेज हो जाती है और व्यक्ति की मृत्यु तक हो जाती है। तो इस घातक बीमारी को पहचानने के लिए इसके लक्षण क्या हो सकता है तो उसको हम जान लेते हैं। मुख्य रूप से जो लक्षण दिखाई देते हैं उसमें व्यक्ति की आंख, हाथ या पाँव और एक साइड का यह सूना रहने लग जाएगा, यह कमज़ोर महसूस होगा। दोनों साइड में नहीं होगा, सिर्फ एक साइड में, राइट या लेफ्ट में रहेगा। तो उस समय आप इसका stroke का संकेत समझ सकते हैं। मरीज को बोलने में समस्या हो सकती है, सुनने में तथा समझने में समस्या हो सकती है। किसी ने अगर कोई बात कही है तो उसको समझने में उसको प्रॉब्लम रहेगी, कंफ्यूजन की स्थिति उसे बनी रहती है। साथ ही एक आंख से या दोनों आंख से ब्लर विजन हो जाएगा, ढंग से नहीं दिखाई देगा। चश्मा लगे तो अलग बात है, चश्मा भी नहीं लगा है या चश्मे के साथ विजन सही है फिर भी उसको ब्लर दिखाई देने लग जाता है। चलने फिरने में मरीज को प्रॉब्लम होती है, अपना बैलेंस नहीं बना पाता, साथ ही सिर घूमने से महसूस होता है और व्यक्ति में तेज सिर दर्द बिना किसी कारण के होने लग जाता है और सडनली शुरू हो जाता है। इस तरह के जो लक्षण हैं ये सभी stroke के लक्षण हैं। अगर इनमें से कोई भी एक लक्षण भी आपको दिखाई दे या आपको ये समस्या हुई, अभी वो अपना आप ही ठीक हो गई या कोई छोटी मोटी टेबलेट ली उससे फ़ायदा हो गया है, तब भी आप इसको नज़रअंदाज नहीं करें। एक बार तुरंत ही डॉक्टर से जाके मिले और अपने लक्षणों के बारे में बताएं। हो सकता है आपको stroke की समस्या हो। अगर समय रहते stroke की बीमारी का इलाज लिया जाए तो किसी प्रकार की समस्या नहीं, आपकी जान बच सकती है। जैसे हम आपको समय रहते कंट्रोल नहीं करने पर बाद में काबू नहीं कर पा सकते, वैसे ही stroke की बीमारी को बाद में काबू नहीं पा सकते, व्यक्ति की जान भी जा सकती है। तो stroke की बीमारी को पहचानने के लिए इन सभी लक्षणों को आप याद रखें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग तथा नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन में भी क्लिक करें।